एक गांव में दो प्रेमी थे, अर्जुन और मीरा। इन प्रेमी को मिलना था तो ये दोनों ने गांव से दूर एकांत में मिलने का निश्चय किया था। उनका प्रेम गुप्त था क्योंकि परिवारों के बीच वैमनस्य था। जंगल से होकर जाना उनकी मजबूरी थी। रास्ता सुनसान था, केवल पेड़ों से टकराती हवा की सरसराहट थी। चलते चलते मीरा अर्जुन से पूछती है, तुम्हें डर नहीं लगता? अर्जुन हल्के से मुस्कुराते हुए कहता है, जब तुम मेरे साथ हो, डर कैसा? यह सुनकर मीरा थोड़ी निश्चिंत होती है, लेकिन दिल में अभी भी अज्ञात भय बना रहता है। ये जंगल कई भूत प्रेतों की कहानियों के लिए कुख्यात था। अर्जुन ने भी यह सुना था, लेकिन उसने इसे कभी गंभीरता से नहीं लिया। अब इस अंधेरे और रहस्यमयी वातावरण में चलते हुए उसे भी असामान्य महसूस होने लगा। पेड़ों की शाखाएं मानो उन्हें छूने की कोशिश कर रही थीं। अचानक पेड़ों के पीछे से कुछ धुंधली परछाइयां दिखाई देने लगीं। अर्जुन ने सोचा कि यह उनका भ्रम है, लेकिन मीरा ने भी वही महसूस किया। एक ठंडी हवा का झोंका आया और एक क्षण के लिए दोनों को लगा जैसे कोई उनके बहुत करीब आ गया है। रात गहरी हो रही थी, तभी अचानक पास से एक भयानक हंसी की आवाज गूंजी। आवाज इतनी खौफनाक थी कि दोनों का खून जम गया। अर्जुन ने मीरा को कसकर पकड़ा और दोनों दौड़ने लगे। जंगल का रास्ता जटिल था। वे जितना भागते उतना ही अंधेरे में उलझते जाते। अचानक एक पेड़ गिर पड़ा और उनका रास्ता बंद हो गया। वे जान गए थे कि यहां सामान्य तरीके से बचना नामुमकिन है। उनके सामने एक विशालकाय काली छाया प्रकट हुई। वह कोई साधारण आत्मा नहीं थी, बल्कि वर्षों से भटकती एक प्रेतनी थी, जो प्रेमी जोड़ों का शिकार करती थी। उसकी आंखें जलते अंगारों जैसी थीं। मीरा के पैर जैसे जम गए और अर्जुन भी डर से कंप कंपा उठा। अर्जुन ने कहा, अब हमें केवल भगवान ही बचा सकते हैं। उन्होंने और मीरा ने एक साथ श्री कृष्ण का ध्यान करते हुए प्रार्थना की, हे गोविंद, हे मुरारी, हम पर कृपा कीजिए। उनकी आंखों से आंसू बह निकले। तभी अचानक बांसुरी की एक मीठी धुन हवा में गूंजने लगी। चारों ओर रोशनी फैलने लगी और जंगल की अंधियारी छावें मिटने लगी। अर्जुन और मीरा ने आंखें खोली तो देखा कि उनके सामने भगवान श्री कृष्ण खड़े थे। उन्होंने पीतांबर धारण किया था और उनके हाथ में बंसी थी। श्री कृष्ण ने अपनी बांसुरी से एक दिव्य तान छेड़ी। प्रेतनी और अन्य आत्माएं इस दिव्य संगीत से तड़पकर चीखने लगीं और एक एक करके हवा में गायब हो गईं। श्री कृष्ण की उपस्थिति से जंगल पवित्र हो गया। भगवान श्री कृष्ण ने मुस्कुराते हुए कहा, डरना मत, जहां प्रेम और विश्वास है वहां मैं स्वयं हूं। अर्जुन और मीरा ने हाथ जोड़कर श्री कृष्ण को प्रणाम किया। उनकी आत्मा अब निडर और शांत थी। श्री कृष्ण ने कहा, तुम दोनों के प्रेम में सच्चाई है, इसलिए डरने की कोई आवश्यकता नहीं। प्रेम और विश्वास से बड़ी कोई शक्ति नहीं। हमेशा एक दूसरे पर विश्वास रखना और कठिनाइयों से घबराना मत। यह कहकर भगवान अंतर्धान हो गए। अर्जुन और मीरा ने एक दूसरे की ओर देखा और मुस्कुराए। अब जंगल का अंधेरा भी उन्हें डरावना नहीं लग रहा था। वे एक दूसरे का हाथ पकड़कर सुरक्षित रास्ते पर चल पड़े।
सुबह की पहली किरण के साथ वे गांव के मंदिर पहुंचे। वहां पहुंचकर उन्होंने श्रीकृष्ण की मूर्ति के सामने प्रणाम किया और उनके चमत्कार के लिए आभार व्यक्त किया। इस अनुभव ने अर्जुन और मीरा के प्रेम को और गहरा कर दिया। उन्हें अब यकीन था कि जहां प्रेम और विश्वास होता है, वहां ईश्वर स्वयं रक्षा करते हैं। उनके जीवन की यह घटना उन्हें हमेशा याद रही और उन्होंने इसे सबको सुनाया ताकि लोग प्रेम और भक्ति का महत्व समझ सकें। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि प्रेम में सच्चाई और विश्वास हो तो संसार की कोई भी शक्ति उसे तोड़ नहीं सकती। कठिनाइयों के समय भगवान स्वयं आकर मदद करते हैं, बस हमें उन पर विश्वास करना चाहिए।